चलो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कुबरेडिस का क्लश्टर सेट अप किस तरीके से किया जाता है और इसका क्लश्टर सेट अप हम लोग कहां कहां पर कर सकते हैं उस पर भी आज हम लोग डिसकस करेंगे कहां कहां पर करने का मतलब यह है कि on-premises में कैसे करतक करेंगे cloud पर कैसे करेंगे यह सारी चीज़ आज हम लोग discuss करने वाले तो basically मेरे topic का जो आज नाम है Kubernetes Clusters Configuration मैं लिख देता हूँ यहाँ पर clear तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आप अपने Kubernetes Clusters Configuration जो है आप on-premises में कर सकते हैं बता देता हूँ मैं आपको यहाँ पर दूसरा आप अपने cluster Clusters Configuration Cloud पर जा कर सकते हैं फिर जाय वो AWS Cloud दो म्रह चाहे वो Google Cloud दो चाहे वो Azure Cloud दो चाहे वो समयर चाहे भी और cloud क्यों ना हो हो न थीज्वा मैं आपको पदा दूँ आप अपनी प्लेटफॉर्म में यह होता है कि आपको इंफरस्ट्रक्चर के टेंचन नहीं है आपको पूरा बना-बनाय क्लस्टर मिल जाएगा तो आगे बात करेंगे प्लेटफॉर्म में सर्विस के बारे में और अंदर जाके अभी फिलहाल हम लोग बात करते हैं कि अगर हमें कुब्र प्रेमेसिस में लगाना है तो किस तरीके से लगाना है तो अगर आप उन प्रेमेसिस में क्लस्टर सेटप लगा रहा है इसका मतलब है कि आप उसे अपनी बिल्डिंग के अंदर लगा रहे हैं तो अगर आप अपनी बिल्डिंग के अंदर लगा रहे हैं तो सबसे पहले आ से आपने मार्केट गया और मार्केट से आपने हाडवेर खरीदा और कम से कम मिनिमम दो हाडवेर तो होने ही चाहिए अगर आप क्लस्टर बना रहे हैं तो यहां पर मैंने मार्केट गया और मार्केट से मैंने तीन हाडवेर खरीद के लिया है अब हाडवेर खरीद के लाने क यह लेजिए अब OS डालने के बाद अगला step क्या होता है अगले step यह होगा कि यह तीनों जो hardware जिनकी उपर आपने OS इंस्टॉल जो OS आपने इंस्टॉल किया है अब आपको यह तीनों की तीनों मसीन को आपस में पर आप इन तीनों को एक नेटवर्ट सेटप भी लगाएंगे तो आप क्या करिए आप एक स्विच रख दीजे और स्विच से तीनों को कनेट कर दीजे ठीक है या फिर आपके सिनर्यों में ऐसा भी हो सकता है कि यह वाला सर्वर किसी और हो इसपे कोई और network हो इसपे कोई और network इस पर इन तीनों को आपस में करा रहे हैं just kind of router वगएरा लगाके वो एक network का पार्ट आ गया वो तो आपको करना ही करना है basically मुद्दा यह कि आप तीनों की तोनों मसीर को आपस में communicate करा दें बस अब जब यह communicate होने लगे तो यह communicate होने लगे मतलब यह तीनों की तिनों नोड एक प्रकार से आपस में connected हो चुके अब उसके वाद आप क्या करिए अब आप select कर लीजे कि कि किस नोड को आप master रखेंगे और किसको आप worker रखेंगे तो माले जिए मेरा पर्पस यह कि इस वाले नोड को में master नोड बनाऊंगा और इस वाले नोड को में worker बनाऊंगा ठीक है अब मेरा agenda यह किसको में worker वर्कर नोड वन रखना चाहता हूं इसको मैं रखना चाहता हूं वर्कर नोड वन और इसको मैं रखना चाहता हूं वर्कर नोड टू ठीक है चल तो अभी नाम देने से यह master नहीं हो गया नाम देने से वर्कर नहीं हो आई यह तो मेरा एक planning है कि मैं इसे अज़ा बास्टर नोट ट्रेड करूंगा और इसे मैं अज़ा वर्कर वर्कर टू अब सवाल आती है कि इस पे हमें कुपनेटिस का cluster setup करना है करें के मार्केट में कुछ टूल ही अगर सब से फेमस टूल की बात करूं तो आप को बदादू क्यूबいて Qubadium एक टूल है जिसके थूँ आप अपना Kubernetes का cluster setup कर सकते हो तो माल लेजे Qubadium नाम का टूल आप इस वाले नूट में जाके अगर आपने कमान्ड मना क्यूब एडियम इन इसलाइस ठीक है यह क्यूब एडियम इन इसलाइस कमान्ड भी तभी चलेगा जब आपको इस मास्टर नोड में क्यूवेडियम, remains charger सोप्टर इंस्टाल करना पढ़े मैं तो मालिजए आपने इंसारे तीनोट में की तीनोट में आपने Docker इंस्टाल कर दिया कूब्य इंस्टाल कर दिया कूब feat इस्टॉल कर दिया अब आप क्या करेंगे इस नोड में जाके क्यूव एडियम इंसलाइस कमांड चलाएंगे तो यहां पर क्यूव एडियम इस वाले मसीन पे as a master node configuration स्टार्ट हो जाएगी ठीक है कहने का मतलब यह कि इस वाले नोड के अंदर Kubernetes cluster के जो components होते हैं जो हमने last class में बात किया था controller, scheduler, API server वो सारे components इस node के अंदर create होना स्टार्ट हो जाएगे लेकिन अब वो सारे components इस node के अंदर pod के अंदर create होंगे किसके अंदर pod के अंदर तो एक-एक pod बनेगा और एक-एक pod के अंदर एक pod में आपका controller install हो जाएगा एक pod में scheduler, एक pod में API server, code DNS यह सारा का सारा automatic हो जाएगा और उसके बाद क्यूवेडियम इनी slice का बड़ जब complete हो जाएगी तो यह ready हो जाएगा as a master node उसके बाद आप लोग in worker1 और worker2 को इस master के साथ as a worker जोइंग करा लीजे और फिर उसके बाद यह आपका completely kubernetes cluster setup हो चुका है उसके बाद भी आप अपनी deployment वेर करिए कोई problem ने तो एक तो तरीका यह था लेकिन यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा करें matter to क्यू वेडियं अम सब कुछ कर रह Allah आपको सिर्फ cluster पे डॉकर के अंदर जो तीन नोड है उसके अंदर आपको डॉकर निस्टॉल करना पड़ा क्यू ये क bets कर ना पड़ा क्यूबलेंट cluster setup करती हैं लेकिन कई कंपनिया की डिमांड ऐसी होती है कि हम QVDM टूल को लही समाल करना चाहते क्योंकि QVDM टूल हमारे विहाप में ही सब कुछ कर देता है हम चाहते हैं कि Kubernetes cluster की जो components हैं जैसे controller हो गए API server हो गए scheduler हो गए हम हम इसे खुद बनाना चाहते हैं उस case में क्या होता है कि Kubernetes cluster setup करने का एक manual configuration भी है जिसको हम लोग कहते है file method configuration क्या कहते है file method configuration तो file method configuration में क्या होता है कि हम लोग क्या करते है कि जो Kubernetes cluster के components होते हैं जो controller हो गए API server हो गए scheduler हो गए यह सारे pod हम खुद बनाते हैं क्यूवेडियम नहीं बनाएगा क्यूवेडियम चलाते हैं तो क्यूवेडियम बना जेता है सारे के सारे components सारे सारे components एक pod में चला देता है और उन components को API server के साथ वह इंटीग्रेट भी कर देता है लेकिन अगर हम file method configurations की बात करें तो हमें API server API server के pod हमें खुद बनाने पड़ेंगे वह हम लोग YAML file पर लिखकर बनाएंगे उसके बाद हम scheduler खुद बनाएंगे तो जब हम लोग scheduler का pod बनाएंगे YAML file के through तो उसमें API server की IP को इंटीग्रेट खुद करेंगे राइट कंट्रोलर खुद बनेंगे उसमें भी API server की IP की इंटीग्रेशन खुद करेंगे तो यहां पर पूरा का पूरा file method थोड़ा सा manual configuration हो गया लेकिन best है थोड़ा सा आपको customization मिल जाती है अपने level पर काफी ज़्यादा controlling है अगर आप file method configuration से करना चाहें तो एक और benefit होता है मैं आपको समझा देता हूं इसमें क्या होता है कि हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि master node के major components हैं जैसे API server हो गया controller हो गया scheduler हो गया यह तीन major components हैं तो अगर आप यूवेडियम से इसको configure करते हैं तो इस node के अंदर तीनों की तिनों components इसी node में आ जाते हैं API server scheduler और controller ठीक है लेकिन अगर मैं file method configuration से करूं तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि यहां पर मैं एक node इस node के अंदर मैं API server के pod रख लूँगा दूसरा node रख लूँगा उस node के अंदर मैं controller के pod रख लूँगा तीसरा node मैंने रख लिया उस node के अंदर मैं scheduler के pod रख लूँगा तो evenly हर component से अलग-अलग node पर मैं चला रहा हूं लेकिन ऐसा कब होगा जब आप file method configuration को use करते हैं ठीक है तो यह सारी सीज़ा हम लोग practical में देखेंगे तो सीख जाएंगे सारा का सारा कुछ ठीक है तो यह दो तरीका मैंने आपको बताया क्यूव एडियम और फाइल मैथट कॉन्फिकेशन तो इस तरीके से फिर company अपने on-premises में kubernetes का cluster setup करती है और अपनी deployment अब इस cluster के उपर start कर देते हैं अपनी application विगरा चला लो तो यह तो हो गया on-premises का इसी तरीके से अगला method अगर हम cloud की बात करें तो cloud में भी आप जाकर same cluster setup कर सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आप cloud पे जाएंगे ठीक है आपने cloud पे चलेगे कोई क्लाउड पे आप जा सकते हैं चाहे हो AWS cloud हो ठीक है चाहे हो आपको Google cloud हो चाहे हो आपको Azure cloud हो किसी भी cloud में जाएं कोई problem नहीं है आपको cloud पे जाने के बाद क्या करना होगा VMs आपको create करना होगा अब देखी cloud में और on-premises में डिफ्रेंसी भी बता देता हूँ on-premises में आप सर्वर मार्केट से खरीद रहे हैं cloud में आप सर्वर cloud प्रेटर से ले रहे हैं लेकिन मसीने लेने के वाद उसकी network setup आपको cloud में भी खुद करनी पड़ रहे हैं उसकी highly available बनाके रखने के लिए आपको load बेंसर भी हो सकता लेना पड़े आटो स्केलिंग भी लेने पड़ी तो एक प्रकार से आप cloud में भी जा रहे हैं तो पूरा-पूरा network infrastructure आपको खुद करना पड़ रहे हैं सिर्फ cloud आपको विए प्रोइड कर रहे है बस और network resources प्रोइड कर करना है तो या तो आप क्यूवेडियम का इस्तमाल कर लीजिए या file method configuration कोई भी यूज कर सकते हैं उस तरीके से फिर आपका cloud पे क्या हुआ यह कुब्रेडिस का cluster setup रेडी हो गया और फिर उसके बाद आप इसके ओपर अपनी deployment यूज करें एक तो यह तरीका है दूसरा तरी टूल मार्केट में भी लेवल है जिसको हम कहते हैं कॉप्स ठीक है लेकिन यह जो कॉप्स नाम का जो टूल है यह सिर्फ AWS के लिए अभी यूज होता है मतलब अगर आप AWS पे आते हैं तो आप अगर AWS पे cluster setup करते हैं क्यूवेडियम से तो यह VM वेगर आपको खुद बनानी पड़ती हैं इसकी network infrastructure खुद करना है management खुद करना है एक प्रकार से यह on-premises ही type से हो गया सिर्फ VMs वेगर आप cloud provider से ले रहे हैं लेकिन एक कॉप्स नाम का टूल है बहुत स्मार्ट है यह क्या करता है मैं आपको बता देता हूँ कॉप्स नामी की टूल में यह होता है कि मा आएगा AWS पे और आपका master node worker node बना कर उसको आपस में integrate कर देगा VPC खुद create कर देगा load balancer उसके ओपर लगा देगा auto scaling सब कुछ अपने आप कर देगा तो काफी अच्छा टूल है कॉप्स कई कंपनिया कॉप्स के थरू भी इंप्लीमेंट करती है तो ध्यान रखना कई वार इंटर्व में पूछ लेते हैं कि कॉप्स और क्यूब एडियम में क्या differentiate है तो मैं आपको बता देता हूँ क्यूब एडियम जो है एक प्रकार से इनिस्लाइज इनिस्टेज से स्टार्ट करता है ready करना ठीक है मतलब आपको infra खुदी बनानी पड करते हैं ठीक है फिर उसके बाद क्या करते क्या करते हैं कि मिलडट करते हैं यह सारी इस्टॉल और फिर अप इंस्टाइक करते हैं लेकिन को expanding यह संनी हूता है कॉप्स में आपका थर्ड पार्टि कंपू необход रोगा आपका लousing पर्सुन। भी हो सकते हैं वहां पर आपने क्य सब कुछ अपने आप कर देता है तो जब आम लोग इसकी प्रैक्टिकल देखेंगे तो और अच्छे सी क्लियर कर देंगे इसी तरीके से अब देखिए अगला वीम अगर आप चाहें तो अपना कुब्रेटिस के क्लुष्टर सेट अप वीम के ऊपर भी कर सकते हैं मतलब इसमें क्या है कि आप बड़े-बड़े ये नंबर उफ सर्वर मत खरीदी आप एक बड़ा सर्वर खरीद लीजे उसके उपर आप वीम वेर डाल लीजेए वीम वेर के उपर आप तीन वीम बना लीजे और इस पर करेगा AWS पे इस चीजों का ध्यान रखेगा इसी तरीके से अगला अगर हम बात करें तो देखिए प्लेटफॉर्म इसा सर्विस है प्लेटफॉर्म इसा सर्विस में यह होता है कि यार कोई कंपनी है जो बोलती है यार हमें यह इंफ्रा वगेरा मैनेज करना नहीं आता है हमा प्लेटफॉर्म इसा सर्विस में यह होता है कि आपको बना बना क्लस्टर मिल जाता है कि जिसमें आपको नोड लेने की जुरुत नहीं है आपको सिर्फ जाके क्लिक करना कि मुझे एक क्लिस्टर देथे जिसमें 2 वर्कर नोड एक master node आपके वियाब में back end में सब कुछ ready हो जाएगा उनकी high redundancy हो जाएगी order scaling सब कुछ हो लोग कर देते हैं अब सवाल आता है platform as a service देते कौन-कौन लोग है तो दोस्तों यह platform as a service आपको cloud provider देते हैं जिसमें से सबसे famous जो cloud operator है जो platform as a service उसका number one पे चल रहा है वो है Google तो अगर आपको kubernetes का platform as a service लेना है तो Google का use करिए number one पे चल रहा है जिसको हम लोग कहते है GKE Google Kubernetes HR इसी तरीके से second number पे Azure का चल रहा है जिसको हम लोग कहते है AKS Azure Kubernetes Service और थर्ड नंबर पे जो है AWS है लेकिन AWS वहत ही रती है ना के परावार AWS का platform as a service यूज होता है लेकिन फिर में आपको बता देता हूं जिसको हम कहते है EKS Elastic Kubernetes Service तो platform as a service में यह होता है कि आप Google Cloud पे login करते हैं और एक dashboard टाइप से होता है नेक्सनेक करते हैं आप बोल देते हैं इतने master node इतने worker node दे दे वह आपको बना कर दे देता है बस आप उसके उपर अपनी deployment करते हैं यह hardware वगेरा यह VPC लगाना यह लोड वैंसर लगाना यह tension फिर आपके खताम हो जाती है ठीक है तो नमबर वन पे Google Cloud का चलता है सकेंड नमबर पे Azure का तो कई इंडस्ट्री आपको कई कंपनिया कई कंपनिया इस सेनारियों पर भी काम कर रही है कि वह लोग अपना Kubernetes यूज़ तो कर रहे हैं लेकिन वह लोग लोग प्लेटफारमेजर सर्विस को यूज़ कर रहे है जैसे गूगल का जी के यूज़ कर रहे है एज़ोर का EKS यूज़ कर रहे है उन्हें यह hardware मैनेज करना नहीं आता या उनके पास strong team नहीं है या उन चाहते नहीं है कि यह hardware जैसी tensions अपने सर के उपर लें तो लोग प्लेटफारमेजर सर्विस में मूफ कर जाते हैं इसी तरीके से एक और company है जो आपको एक प्लेटफारमेजर सर्विस प्रवाइड करती है बोले तो अगर kubernetes की बात करें तो open source है तो एक company है जो kubernetes को और docker को मिला कर उसके उपर अपना कोडिंग करके अपना एक टैग लगा दिया और वो लोग बोलते हैं कि यह लिजे kubernetes का प्लेटफारमेजर सर्विस तो उस company का नाम अगर मैं बता हूं तो red hat है तो red hat ने ऐसा काम किया है कि docker को को कमबाइन करके अपने उसके उपर अपना एक्स्ट्रा कोडिंग करके अपन प्लेटफारमेजर सर्विस को अगर आपको यूज करना है तो आप लोग क्या करिए कुछ नहीं अपना नोड ले लिजिए और नोड के उपर OS इंस्टॉल कर लिजिए और उपन सिप्ट का सॉप्टर इंस्टॉल कर लिजिए बस आपको एक काइंड ओफ प्लेटफारमेज प्लेट अगरह नहीं है कहाँ चल दी क्या नहीं है सब उपन सिप्ट बैकेंड में मैंनेज कर लिजिए तो यह ओपन सिप्ट है जो रेडट कर साथ आपको देता है लेकिन इसमें आपको सपोर्ट मिल जाती है उपन सिप्ट में कोई भी दिक्कत आपके क्लेश्टर में क्वैट्फमेस सर्विस को मार्किट में एक सेल कर रहा है कई कमपनिया open में भी आपको मिल सकती है इसी तरीके से आगे अगर हम बसक्राइब है तो यह मैंने अपको जितनी चीज़े बता दी जैसे मैंने आपको यह बता दिया रचाट का open shift बता दिया फिर से लिख देता हूँ और यह मैंने आपको on-premises का बता दिया qbdm बता दिया कॉप्स बता दिया platform as a service बता दिया तो यह सारी चीजे जो है दोस्तों यह एक production environment के लिए बोले तो आप किसी company में जाते हो तो वहाँ पर आपको एक live environment में यह सारी चीजे मिल सकती है अब जरूरी नहीं है कि हर कंपनिया on-premises में लगाएं जरूरी नहीं कि हर कंपनिया AWS पे जाके लगाएं हर कंपनिया Google Cloud पे लगाएं हर company VM पे लगाएं हर company platform as a service को यूज करें कई company में आपको ऐसा scenario मिल सकता है कि कोई company on-premises में लगाके बैठी हुई है कोई company AWS cloud पे लगाके बैठी हुई है VM create करके कई company AWS पे बैठी है लेकिन cops के through लगाके बैठी है कई company platform as a service यूज कर रही है Google का कई company Azure का platform as a service यूज कर रही है कई company reddit का open ship को यूज कर है यह लोग तो यह scenario आपको टिपिंड करता है company to company ठीक है ना तो लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए उसके बाद जब cluster setup लग जाता है उसके उपर की जो functionality है Kubernetes की वह एक प्रकार से सेम ही है ठीक है ना अब बात करते हैं एक learning environment पे तो learning environment के लिए जो cluster setup है वह है आपका mini cube तो Kubernetes आप से बोलता है कि अगर आप learning environment में बैठे हुए हैं अगर आप development में है या testing environment में हैं तो आपको Kubernetes की lab करने के लिए इतने बड़े-बड़े cluster लगाने की जुरूत नहीं है आप एक single VM पे आप mini cube इंस्टॉल करके single node cluster लगा सकते हैं तो mini cube यहाँ पर बहुत बढ़ी है tool है जो एक single node cluster setup कर देता है Kubernetes का इसमें क्या करना होता है देखिए माल लीजिए यह आपका laptop है ठीक ना यह माल लीजिए मेरा laptop है मेरे laptop में क्या है Windows 10 इंस्टॉल है तो mini cube में क्या होता है कि Windows 10 आपके laptop में इंस्टॉल है आपको कुछ नहीं करना आपको यहाँ पर एक virtual box इंस्टॉल कर लीजिए ठीक ना virtual box इंस्टॉल कर लीजिए या Microsoft का Hyper VOS on कर लीजिए उसके बाद आप अपने laptop में क्या होगा जैसे mini cube को स्टार्ट करेंगे तो वर्चुल वोक्स में जाएगा एक छोटा सा VM क्रेट होगा और इसके उपर mini cube इंस्टॉल हो जाएगा और फिर आप अपनी सारी यहीं पर कर सकते हैं तो इसी के अंदर आपके सारे components आ जाएंगे तो यह production environment के लिए नहीं नहीं है यह learning और testing के लिए क्योंकि होता क्या है देखिए कि आपने माल लीजे आप Kubernetes की learning कर रहे है ठीक है ना तो आपने सारे cluster setup बनाना सीख लिया पूरा कपूरा अस तवाल आता है कि Kubernetes की जो आगे की functionality है जो commands वगे रहा है जो इनके features है उसकी लैब हमें करना है तो उसकी लैब करने के लिए कि आपको बारवरी cluster setup लगाने की जुरूत नहीं है क्योंकि at least cluster setup आप लगाएंगे तो hardly 45 minute एक गंटे लग जाता है तो हर आप छोड़ी सी लैब करने के लिए 45 minute cluster setup में वेश्ट करेंगे कोई फायदा नहीं तो उसके लिए क्या minikube 5 minute में start हो जाता है minikube के थुरू आप एक single node cluster बना है उस पे lab करें तो learning point of view के लिए सोचे हैं और आप अगर किसी company में काम कर रहे हैं real environment में वहाँ पर भी kubernetes की नया कुछ service आ गया नया कुछ functionality आ गया उसकी टेस्टिंग करना चाहते हैं तो भी आप minikube के उपर कर सकते हैं तो basically minikube को learning और testing purpose के लिए design किया गया है तो बहुत ही बड़ी है मैं आपको इस सारी चीजे configuration करना सिखाऊंगा जितनी भी मैं यहाँ पर बता रहा हूं हर एक तरीके से हम cluster setup करना सीखेंगे उसी तरीके से एक और मैं आपको बता देता हूं learning point of view से एक बहुत important और बहुत अच्छा feature यहां पर अभी level है काटा कोड़ा तो काटा कोड़ा दोस्तों एक online platform है जहां पर आप एक बना बनाय क्लस्टर ले सकते हैं within the second बना बनाय क्लस्टर तो काटा कोड़ा भी आपका एक platform है online जहां पर आप free of cost जाके बना बनाय क्लस्टर सेटप ले सकते हैं और वहां पर अपनी आप लैब कर सकते हैं तो काटा कोड़ा भी best है और mini cube भी best है दोनों अच्छा है लेकिन काटा कोड़ा में एक condition है कि अगर तक ही मिलता फिर्स के बाद हो आपका है ठीक है तो कोई छोटी मुटी लैब अगर आप करना चाहते तो काटा कोड़ा पर कर सकते हैं ठीक है लगाना सीख लीजे जब आप एक एक वर सारे cluster setup लगाना आपको आ जाएगा तो फिर आगे की functionality को पढ़ने के लिए आगे की functionality की लैब करने के लिए आप mini cube और काटा कोड़ा के इस्टमाल करें बहुत best है तो हम लोग भी यहाँ पर इसी scenario को follow करेंगे पहले हम लोग हर एक platform पे cluster सेटा बनाना सीखेंगे पहले हम लोग बात करेंगे on-premises में भी फिर हम लोग बात करेंगे cloud पे भी हम लोग बात करेंगे जो commands वगेरा है वो उसकी जो practice है वो फिर हम लोग काटा-कोटा में कर लिया करेंगे कोई problem नहीं तो basically यह जो मैंने आपको बताया है यह बताना एक बहुत important चीज़ता है क्योंकि आपके mind में यह picture set हो जाए कि Kubernetes का जो cluster setup है वो कहां-कहां पर हो सकता है क्योंकि कई बार लोगों को confused रहता है कि वो किसी company में गये तो उस company में Kubernetes का cluster setup on-premises में किसी company में गये तो Azure platform as a service पर use कर रहे है तो उन्हें बहुत ज़्यादा confusion रहता है कि यह कैसे हो रहा है और यह कैसे हो रहा है तो उमीद करता हूं कि इस video को watch करने के बाद आपके सारे doubt clear हो जाएंगे और इसी तरीके से हम लोग अगले video में मिलेंगे इनकी lab के साथ तो अगले video में हम लोग जो lab अगले video में मिलते हैं हम लोग cluster setup करना वाया mini cube टूल तब तक लिए दोस्तो बाबाए